कई साल पहले एक बाबा गाउ में आई और कई लोग अपने दुखों का समाधान पुछने उनके पास गए बाबा ने आराम से सब के परिशनों का हल बताया और सभी को कहा कि सयम रखो और महिनत करो एक महिना तो ऐसा आराम से चलता रहा फिर लोग हर बार उसकी समस्यों के बारे में सिकायत करने आने लगे बाबा ने सोचा कि कुछ करना पड़ेगा उनके सब को एक पेड के नीचे बूलाया और एक दिन उसने उन्हें एक चुटकुला सुनाया और सभी लोग हसी में जुमूठे कुछ समय बाद उन्हों ने उन्हीं वही चुटकुला सुनाए और उन्में से कुछी मुश्कुराई जब उसने तीसरी बार वही चुटकुला सुनाए तो कोई भी नहीं हसा बाबा मुश्कुराईवर बोले जैसे तुम बार बार एक ही मजग पर भस नहीं सकते वैसे ही एक ही समय साप पर बार बार रो क्यों रहे हो कहानी से सिख चिंता करने से आपकी समय से हो का समधन नहीं होगा और नही नही कहानी सुनने के लिए चैनल का सब्सक्राइब करो